दोस्तों कोविड 19 जिसने पूरी दुनिया को परेशान किया हुआ है, हमारे मुल्क Pakistan से अभी कम्प्लीटली ख़त्म ही नहीं हुआ तो Dengue का अटैक होना शुरू हो चुका है। मैं हूं आपका होस्ट अवैस अकबर और आज आपको Dengue के बारे में बताऊंगा। जैसे मलेरिया एक मच्छर के काटने से होता है, वैसे ही Dengue एक एडीज़ इजिप्टी नाम के मच्छर के काटने से हमारे जिस्म के अंदर एक वायरस दाखिल हो जाता है। दो से चार दिनों के अंदर ही हाई ग्रेड fever, हेडेक, जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द, आंखों में बहुत जलन, खाना पीना कम हो जाना और कमज़ोरी होना शुरू हो जाती है। बुखार के साथ साथ platelets गिरना शुरू हो जाते हैं। platelets हमारे ब्लड में एक ऐसे सेल्स होते हैं जो कि खून को जमाने में हमारी मदद करते हैं और खून को पतला करने में रोकते हैं। platelets की नॉर्मल रेंज एक सौ पचास हज़ार से लेकर तीन सौ पचास हज़ार है। इस बुखार का मुद्दा आठ से बारह दिन होता है और आठ से बारह दिनों के अंदर ही हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत यानी इम्यूनिटी हमारे platelets रीजनरेट करना शुरू कर देती है। बारह से चौबीस घंटे के अंदर platelets की टेस्ट रिपीट कराने की ज़रूरत पड़ जाती है, जिसमें देखा जाता है कि पेशेंट के platelets अभी कितने हैं और उससे पहले कितने थे। ऐसा तो नहीं कि बहुत ज़्यादा कम होना शुरू हो रहे हैं। अगर platelets दस हज़ार से कम होना शुरू हो जाते हैं तो ऑब्ज़र्व करना पड़ता है कि पेशेंट को कहीं इंटरनल या एक्सटर्नल Bleeding तो नहीं हो रही, जैसे कि नाक से खून आना, मुंह से खून आना या स्टूल के ज़रिए खून आना। अगर खुदा न खास्ता कहीं से Bleeding हो जाती है और पेशेंट की कुव्वत मुदाफ़ियत इम्यूनिटी वीक है तो बहुत ज़रूरी है कि डॉक्टर से रुजू किया जाए। दोस्तों, Dengue fever का कोई भी खास treatment नहीं है। हर छः से आठ घंटे के अंदर पेनाडोल टेबलेट लेनी है, जिससे बुखार कम हो जाता है और पानी का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ताकि जिस्म में पानी की मिकदार बढ़े और बार बार यूरिन आए। बहुत ज़्यादा फ्रेश फ्रूट्स लेने पड़ते हैं ताकि हमारे जिस्म के अंदर platelets का रीजनरेशन होना शुरू हो जाए और उसके साथ हमारी कुव्वत मुदाफ़ियत मजबूत हो। ये सब्सक्राइब और लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, बड़ी मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम।